तो दोस्तों स्वागत है आपका आपने यूट्यूब चानल रिच्वित अमवे में तो लेटेस वीडियो को देखने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करकी और पे क्लिक कर लीजेगा जिससे आपको लेटेस वीडियो का नौटिफिकेशन मिल जाए तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं आज का तो वीडियो है वो हमारे किस सप्लिमेंट रेंज की जो सीरीज चल रही है उसका तीसरा वीडियो है और आज हम लोग देखने वाले है फर्स्ट केडेगिरी किड्स फामडेशन का तीसरा हम कई बार टेलिविजन के अड़ोटाइजमेंट्स में भी यह वर्ड सुनते हैं डियेचे तो बैसिकली यह डियेचे का फुल फॉर्म है डोको साहेक्सायनिक इसे ओमेगा-3 पैटी असे के नाम से भी जाना जाता है तो ओमेगा-3 पैटी आसिद डोको साहेक्सायनिक आसि मचली या मचली के तेल में पाया जाता है यह डियेचे जो मस्तिश्क के विकास वह नर्वस सिस्टिम को मजबूत बनाने में मदद करता है डियेचे बच्चों में मांसिक संतुलन वह मस्तिश्क क्रियाव को सुचारू रूप से चालू रखने का काम करता है डियेचे की कमी बच्चों के दिमागी विकाद के साथ उनके नर्वस सिस्टिम को भी कमज़र बनाती है और यह बहुत इंपोर्टन है कि हर बच्चे को अच्छी शुरुवात मिलनी चाहिए उसके लाइट में हमारा ब्रेन जो है वो बैसिकली फैट से बना हुआ होता है हमारा ब्रेन जो है वो 60% पैट से बना हुआ होता है एक सर्वे के अनुसार ऐसा देखा गया है कि हमारे भारत में डेली डाइट जो है बच्चों का उसका 3 डियेजे की कमी है यह जो ओमेगा 3 का गयाप है वो फुल्फिल करने के लिए कई माय फिश ओईल सप्लिमेंट की ओर बढ़ रही है तो फ्रेंड हमने बहुत सारी इंफोमेशन तो देख ली डी एचे के बारे में अभी हमारा यह जो प्राड़क्ट है न्यूट्रिलाइड डी एचे यमी इसके कुछ बेनिफिट्स हम देखते हैं तो पहला बेनिफिट यह ही है इसका कि यह ब्रेंड डेवलक्मेंट और पंक्शनिंग में मदद करता है नेक्स्ट बेनिफिट यह है कि यह किर्ज फ्राइनली चुएबल फॉर्माट में आता है तो बच्चे इसे आसानी से चबा सकते हैं इसका जो टेस्ट है वो औरेंज लैमनी है तो बच्चे इसे बहुत पसंद करते हैं तो यह कैसा लेना है जो बच्चे पाथ साल या उसके ऊपर है बारा साल तक वो यह ले सकते हैं और इसका एक सॉप्ट जल एक दिन में बच्चों को देना है खाना खाने के बार तो दोस्तों यह सारी इंफर्मेशन थी नुट्रिलाइट बिएचिस यमिक के बारे आपको मेरा यह वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करें और बिजनेस रिलेटेड कोई बेजानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई हुई इंफर्मेशन का यूज करें धंक्यू